नवीनतम विकास में गाजा में जारी संघर्ष को लेकर विरोध प्रदर्शन के बाद अमेरिकी विश्वविद्यालय परिसरों में तनाव बढ़ गया है। न्यूयॉर्क में कोलंबिया विश्वविद्यालय में दंगा गिया में पुलिस ने प्रदर्शन के दौरान 119 व्यक्तियों को गिरफ्तार किया। इस बीच कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय लॉस एंजल्स में प्रति प्रदर्शनकारियों ने फिलिस्तीन समर्थक शिविर पर हिंसक हमला किया। ये घटनाएं अकादमिक संस्थानों के भीतर गाजा संकट को लेकर बढ़ती अशांति और ध्रुवीकरण को उजागर करती हैं। वार्ता, ये प्रदर्शन गाजा पर इजराइल के हमले से उपजे हैं, जिसकी व्यापक आलोचना हुई है। कोलंबिया विश्वविद्यालय में विरोध प्रदर्शन विशेष रूप से तीव्र रहा है, जहां छात्र धरना प्रदर्शन और अन्य प्रकार के सविनय अवज्ञा में लगे हुए हैं। विश्वविद्यालय ने विरोध प्रदर्शनों को दबाने के लिए NYPD को बुलाकर प्रतिक्रिया व्यक्त की है। मध्य पूर्व की राजनीति के विशेषज्ञ प्रोफेसर बासम ख्वाजा ने कहा है कि छात्रों के बीच असंतोष तेजी से बढ़ा है। उनका मानना है कि गाजा संघर्ष का छात्रों पर गहरा प्रभाव पड़ा है, जो मानवाधिकार और सामाजिक न्याय के मुद्दों के बारे में चिंतित हैं। विरोध प्रदर्शनों ने वैश्विक संघर्षों को संबोधित करने में विश्वविद्यालयों की भूमिका के बारे में व्यापक बहस छेड़ दी है। कुछ का तर्क है कि विश्वविद्यालयों को छात्रों को अपने विचार व्यक्त करने के लिए एक मंच प्रदान करना चाहिए, जबकि अन्य का मानना है कि विश्वविद्यालयों को तटस्थ रहना चाहिए और अपने शैक्षिकी मिशन पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। चल रहे प्रदर्शन गाजा संघर्ष पर अमेरिकी समाज के भीतर गहरे विभाजन को उजागर करते हैं। वे जटिल राजनीतिक और सामाजिक मुद्दों से निपटने में विश्वविद्यालयों के सामने आने वाली चुनौतियों को भी रेखांकित करते हैं।